नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और गाइस आप लोगों का स्वागत है फिर से मेरे यूट्यूब चैनल fabing Tech पर। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ के बारे में। तो गाइस, अभी तक क्या होता है कि सिंपली आप लोग whatsapp पे कोई भी मैसेज करते हो किसी को भी, सपोज़ मैंने यहाँ पर एक कन्वर्सेशन कर रखी है अपने भाई के साथ एंड यहाँ पर बहुत सारे मैसेज आपको देखने को मिलेंगे। सिंपली मान लो यहाँ पर अभी जो टाइमिंग हो रही है वो तीन बज के सात पी एम हो रहे हैं, जो अभी का रिसेंटली जिस टाइम मैं वीडियो बना रहा हूँ। एंड जो कन्वर्सेशन है इसका अगर टाइम देखो तो यहाँ पर सुबह का टाइम है दस बजे के आसपास का। तो यहाँ पर अभी अगर मैं लॉन्ग प्रेस करके किसी मैसेज को डिलीट करने की कोशिश करता हूँ तो यहाँ पर मान लो लॉन्ग प्रेस किया एंड यहाँ पर delete for everyone पे क्लिक किया तो यहाँ पर delete for everyone का कोई ऐसा ऑप्शन नहीं आता। सिंपली यहाँ पर डिलीट फॉर मी का ऑप्शन आ रहा है, जो कि यहाँ से चैट डिलीट नहीं हो पाएगी, मतलब यहाँ से मैसेज डिलीट नहीं हो पाएगा, सिंपली इस वाले फ़ोन से डिलीट हो पाएगा जिसमें डिलीट फॉर मी लिखा हुआ है। तो अब हम ये चाहते क्या है कि सिंपली यहाँ से भी मैसेज डिलीट हो जाए और उस मोड से भी मैसेज जो है डिलीट हो जाए, इवन कि अगर टाइम ओवर भी हो चुका है, क्योंकि दस बजे की चैटिंग और अब तीन बज रहे हैं तो यहाँ पर ऑप्शन नहीं आता। तो इसके लिए सिंपली आपको क्या करना पड़ेगा delete for everyone के लिए सबसे पहले आपको यहाँ से अपना नेटवर्क ऑफ कर देना है, मतलब कि whatsapp और फ़ोन का जो नेट है वो बंद कर देना है। सिंपली यहाँ से एक मिनट यहाँ पे मोबाइल डाटा भी बंद कर देते हैं। तो यहाँ पे मोबाइल डाटा भी बंद हो चुका है। एंड यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली अब सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको whatsapp के एप्लीकेशन में जाना है। आपको सिंपली यहाँ पर ऐप्स में जाना होगा। तो ये हमारी whatsapp की एप्लीकेशन है, इसमें हम जाते हैं। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर क्या करना है, थोड़ा सा जो हमारे जो स्टेप्स है उसको ध्यान से देखना। स्टोरेज में जाना है, क्लियर कैच करना है, ठीक है। क्लियर कैच आपने कर दिया, उसके बाद आपको फोर स्टॉप कर देना है, इसको फोर स्टॉप हो जाएगा। इस तरीके से आपका जो whatsapp है यहाँ से बंद हो चुका है और आपका बैकग्राउंड से भी बंद हो चुका है। आप सिंपली क्या करना है, आपको अपने डेट एंड टाइम की सेटिंग में जाना है। यहाँ पर जो भी आपका फ़ोन है आपकी डेट एंड टाइम में आपको ऑटोमेटिक को बंद कर देना है। एंड उसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे टाइम सेट करना है, मतलब कि वो टाइम सेट करना है जिस टाइम का आप मैसेज को डिलीट करना चाहते हो। जैसे मान लो कि एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पर जो आ जाओ वाला मैसेज है इसको डिलीट करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर दस बज के बावन मिनट हो रहे हैं। तो यहाँ पर मुझे को टाइम सेट में दस बज के बावन ए एम पे ही सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर दस एंड आप पूरा प्रॉपर टाइम मतलब एक दो मिनट ऊपर ले लो, क्योंकि एक दो मिनट का टाइमिंग उसमें होती है रीड फॉर एवरी वन के लिए। तो यहाँ पर हम ये टाइम ले लेते हैं दस बज के पचपन ए एम का। तो यहाँ पर डन करेंगे। एंड अगेन आपको सिंपली क्या करना है, इतना सा प्रोसेस था, टाइमिंग देख लो क्या हो रही है। एंड इसके हिसाब से आपको whatsapp पे जाना है अगेन, जो आपकी चैट थी कन्वर्सेशन थी वहाँ पर आपको जाना है, उस मैसेज को यहाँ पर सेलेक्ट करना है। जो भी आपका मैसेज था मैं दिखाता हूँ, आ जाओ वाला मैसेज मैं डिलीट करना है। सिंपली यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करूँगा, लॉन्ग प्रेस करने के बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पर delete for everyone का ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ से अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो ये मैसेज यहाँ से भी डिलीट होगा और वहाँ से भी डिलीट हो जाएगा। एक बार अगेन देख लो, यहाँ पर delete for everyone आ चुका है। यहाँ पे सिंपली मैं टैप करता हूँ एंड यहाँ से ये delete for everyone हो चुका है, you deleted this message आ चुका है। लेकिन अभी यहाँ पे अपडेट नहीं हुआ। अपडेट कब होएगा, जब मैं अपना नेट ऑन कर दूंगा। सिंपली मैं यहाँ पे नेट ऑन करता हूँ और आप देखते रहना कि किस तरीके से वहाँ से ही मैसेज डिलीट हो जाएगा ऑटोमेटिकली, कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये, ये देखो गाइस, ये हो चुका है this message was deleted, जो कि टाइमिंग देख लो कब की मैसेज यहाँ पे डिलीट हो चुका है और ओवर टाइम के बाद मैंने इसको टाइम चेंज करके डिलीट कर दिया है।
तो ये ट्रिक काफ़ी काम आती है और आपको हर मैसेज के नीचे ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जो ये आपका टाइम से ओवर हो चुका है। देख सकते हो आप लोग किस तरीके से डिलीट हो रहे हैं मैसेज। तो इस तरीके से आप लोग इसको डिलीट कर सकते हो। एंड एक बार मैसेज डिलीट होने के बाद अपना टाइम वगैरह बाद में सेलेक्ट करके ठीक कर लेना, क्योंकि बाद में आपके फ़ोन में अदर एप्लीकेशन में प्रॉब्लम ना आए। तो इस तरीके से आप इन चीज़ों को सॉल्व कर सकते हो एंड अपना पुराना मैसेज डिलीट कर सकते हो। तो I hope guys आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक guys thank you, thank you watching my video.